कोरोना वायरस ने दुनिया भर में तहलका मचा दिया है। दुनिया भर में करीब 22 लाख से भी ज्यादा लोग इस वायरस से संक्रमित हैं, जबकि डेढ़ लाख से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। इस वायरस के तोड़ के लिए कई देश इसका इलाज खोजने के लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं। इसी प्रयास में ब्रिटेन के वैज्ञानिक भी शामिल हैं, जहां वे कोरोना का उपचार खोजने के लिए शोध कर रहे हैं। अब ब्रिटेन के ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में वैक्सीनोलॉजी डिपार्टमेंट की प्रोफेसर साला गिलबर्ट ने कोरोना वायरस की वैक्सीन बनाने का दावा किया है। शुक्रवार को गिलबर्ट ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस वैक्सीन के बारे में बताते हुए कहा कि हम महामारी का रूप लेने वाली एक बीमारी पर काम कर रहे हैं, जिसे एक्स नाम दिया गया था। इसके लिए हमें योजना बनाकर काम करने की जरूरत थी। उन्होंने आगे कहा कि C H A D O X one तकनीक के साथ बारह परीक्षण किए जा चुके हैं। हमें एक डोज से ही इम्यून को लेकर बेहतर परिणाम मिले हैं, जबकि आरएनए और डीएनए तकनीक से दो या दो से अधिक डोज की जरूरत होती है। गिलबर्ट ने इसका क्लिनिकल ट्रायल शुरू होने की जानकारी देते हुए कहा कि इसकी एक मिलियन डोज इसी साल सितंबर तक उपलब्ध हो जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ऑक्सफोर्ड की टीम इस वैक्सीन को लेकर काफी सटीक है। उन्होंने ट्रायल के पहले ही इसे बनाना शुरू कर दिया है। इसी मामले पर प्रोफेसर एड्रियन हिल ने कहा कि टीम विश्वास से भरी है, वे सितंबर तक का इंतजार नहीं करना चाहते। जब क्लिनिकल ट्रायल पूरा होगा, हमने जोखिम के साथ इसे बड़े पैमाने पर वैक्सीन की मैन्युफैक्चरिंग शुरू की है। दुनिया के विभिन्न हिस्सों में कुल सात मैन्युफैक्चरर्स के साथ मैन्युफैक्चरिंग की जा रही है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.